तो वेलकम डियर Students, फिर से मैं एक वीडियो आपके सामने लेकर के आया हूं। ये जो प्रश्न है ये वीवीआई प्रश्नों के समूह में शामिल है, यानी इस क्वेश्चन को हम वीवीआई क्वेश्चंस कह सकते हैं। तो चलिए प्रश्न को पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या है कि aarthik niyojan kya hai, तो हमें aarthik niyojan के बारे में बताना है। यदि उत्तर में जाइएगा तो aarthik niyojan के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ तो हम उत्तर में समझेंगे ही, उससे पहले हम थोड़ा सा कंसेप्ट बना लेते हैं कि ये aarthik niyojan जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है, यानी आर्थिक शब्द का मतलब क्या होता है या नियोजन शब्द का मतलब क्या होता है, ताकि हमें उत्तर को समझने में सुविधा हो। तो आइए दोनों के अर्थ को पहले समझते हैं। देखिए यहां जो आप आर्थिक शब्द देख रहे हैं ना, आर्थिक का मतलब होता है अर्थ का। क्या होता है? अर्थ का। और अर्थ का मतलब होता है रुपया पैसा या पूंजी, यानी रुपये पैसे या पूंजी को हम क्या बोलेंगे? अर्थ बोलेंगे। तो आर्थिक मतलब अर्थ का और नियोजन का मतलब होता है प्लानिंग करना। प्लानिंग या योजना को ही हम बोलेंगे नियोजन। तो aarthik niyojan का मतलब ये हुआ कि हम अर्थ को लेकर के जो नियोजन करेंगे, जो प्लानिंग करेंगे, जो योजना बनाएंगे, उसी को हम लोग aarthik niyojan कहते हैं। अब सवाल यहाँ पे ये खड़ा होता है कि ये aarthik niyojan कौन करता है और क्यों करना पड़ता है। तो सबसे पहले ये aarthik niyojan का काम सरकार करता है। अब आर्थिक अर्थ को लेकर के, रुपये को लेकर के सरकार नियोजन क्यों करता है, अब इसको समझिए, योजना क्यों बनाता है सरकार। देखिए, आप यदि मार्केट में जाते हैं एक सौ रुपये या हो सकता है कि पाँच सौ रुपये का सब्जी खरीदने के लिए, तो कितना सारा प्लानिंग करते हैं कि हमें ये लेना है, वो लेना है, फिर कुछ बचा करके हमें कुछ, अ, चाय पानी भी करना है। तो आप पाँच सौ रुपये को खर्च करने के लिए इतना सोचते हैं, तो सोचिए सरकार के पास अरबों खरबों रुपया है, तो वो उसको खर्च करने के लिए कितना दिमाग लगाता होगा। तो सरकार अपने रुपये को खर्च करने के लिए जो नियोजन करता है, जो योजना बनाता है, जो प्लानिंग बनाता है, उसी को हम लोग aarthik niyojan बोलेंगे। यानी सरकार अर्थ को लेकर के, रुपये को लेकर के जो प्लानिंग बनाता है खर्च करने के लिए, उसी को aarthik niyojan कहते हैं। शॉर्ट में समझ लीजिए। अब इसको डिटेल में यहां पे समझिए क्या लिखा हुआ है।
देखिए यहाँ उत्तर में है कि aarthik niyojan का अर्थ, देखिए इसका अर्थ क्या है, राष्ट्र की प्राथमिकता के अनुसार, प्राथमिकता मतलब राष्ट्र के जरूरत के अनुसार, यानी जहां पर ज्यादा जरूरत है वहां पे ज्यादा खर्च करेगा और पहले खर्च करेगा। जैसे रोड, रोड को बनाने के लिए, पुल को बनाने के लिए, स्कूल को बनाने के लिए पैसा सबसे पहले खर्च करेगा। यदि इससे कुछ रुपया पैसा बचेगा तब स्टेडियम बना लेगा, मनोरंजन का कोई चीज़ बना लेगा। तो प्राथमिकता के अनुसार, जरूरत के अनुसार, पहले जहां जरूरत है वहां पहले खर्च करता है। तो इसके अनुसार देश के संसाधनों का विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में प्रयोग करना है। यानी सिंपल सा समझिए कि aarthik niyojan का मतलब यह हुआ कि देश के प्राथमिकता के अनुसार देश का जो संसाधन है, संसाधन का मतलब देश में जितने भी वस्तु है जो हमारे ज़रूरत में आ जाएगा, जो हम मानवों के ज़रूरत में आ जाए, उसी को तो संसाधन बोलते हैं। देश में पेट्रोल है, कोयला है, डीजल है, तांबा है, सोना है, चांदी है, ये सारे संसाधन है। तो इन संसाधनों का हम विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। विकासात्मक क्रिया का मतलब क्या होता है, सुनिए, क्रिया का मतलब होता है काम। तो क्रियाओं या क्रिया का मतलब क्या होता है, काम होता है। विकासात्मक क्रिया मतलब ऐसा काम जिससे हम विकास करें। इसका मतलब ये हुआ कि देश के संसाधनों का हम विकास करने वाले कामों में क्या करते हैं, खर्च करते हैं। विकासात्मक क्रिया मतलब विकास करने वाले काम, जैसे रोड बनाना, पुल बनाना, तो इसमें हम लोग प्रयोग करते हैं। आगे देखिए, आगे देखिए, भारत में ये कार्य यानी aarthik niyojan का कार्य, रुपये को खर्च करने का काम राष्ट्रीय विकास परिषद एवं नीति आयोग के माध्यम से किया जाता है। देखिए ये नीति आयोग के जगह पहले जो है ना योजना आयोग थे, योजना आयोग का भी गठन करके उसको खत्म करके उसके स्थान पर नीति आयोग को लाया गया है, ठीक है। आगे देखिए, अब आगे ये समझिए कि ये aarthik niyojan का उद्देश्य क्या है, एम क्या है। तो देखिए आर्थिक नियो aarthik niyojan का उद्देश्य राष्ट्र की विकास दर को बढ़ाना, यानी हम लोग जो विकास कर रहे हैं, हम लोग जो तरक्की कर रहे हैं, उसके दर को बढ़ाना, यानी ज़्यादा स्पीड में हम लोग तरक्की करें, aarthik niyojan का ये पहला उद्देश्य है। दूसरा है कृषि मतलब खेती, उद्योग का आधुनिकी आधुनिकीकरण, यानी उद्योग और कृषि में आधुनिक जो है मशीनों का प्रयोग करें, अच्छा अच्छा खाद बीज का प्रयोग करें, ये है। और सामाजिक न्याय, सामाजिक का मतलब होता है समाज का, और न्याय का मतलब इंसाफ, यानी समाज को इंसाफ मिले, जो भी फायदा मिले सभी व्यक्ति को मिले, यही तो है सामाजिक न्याय। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। इस तरह के और भी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल के Playlist में जाकर के देख सकते हैं। धन्यवाद।